Novel Shikast-e-Dil, तहरीर Maryam Gaffar, episode number twenty one. मैं तुम्हारे साथ हूँ हमेशा, मैं कभी भी अपनी बहन को अकेला नहीं छोड़ूंगा। उसे रोते देखकर वो उसके आंसू साफ करता उसे अपने साथ का यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था। आपने एक वादा एक माह पहले भी किया था भाई, वो भी पूरा नहीं किया। आपने ये कैसे पूरा करेंगे? सुर्ख नम आंखों से उसे देखती वो गोया हुई थी। मैं अभी भी अपनी बात पर कायम हूँ अबरिश, मेरे लिए तुम्हारी खुशी सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है। मैं यह शादी नहीं होने दूंगा। उसे सीने से लगाता वो उसके बाल सहलाता नम लहजे में बोला था। पर निकाह तो हो गया। हिचकी लेती वो बमुश्किल बोली थी। ये निकाह मंगनी की तरह है मेरी जान, इसमें और मंगनी में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, ये ख़त्म हो जाएगा ऐसे ऐसे। उसे कंधों से थमा थामता रूबरू करता वो चुटकी बजाते बोला था। पहले तो टूट भी जाता, अगर ये बात फैल गई तो कैसे टूटेगा भाई, वो मुझे कभी भी तलाक नहीं देगा। एहसन के पुरएतमाद लहजे पर वो एक बार फिर से मुकाबिल की ज़िद्दी तबीयत से वाकिफ़ परेशानी से गोया हुई थी। ऐसे नहीं देगा तो हम उसे कोर्ट में घसीटेंगे। गुस्से से कहते एहसन ने उसे एक और तरीका बताया था उसे जान छुड़ाने का। भाई कोर्ट में तो केस बहुत लंबा हो जाता है, मैं क्या रोज़ रोज़ वहाँ जाऊँगी? कोर्ट के जिक्र पर वो लब दबा गई थी। नहीं होगा, मैं सबसे अच्छा वकील हायर करूँगा और एक ही तारीख में ये केस ख़त्म करवा दूंगा। अपने भाई पर यकीन है ना? अब इसके चेहरे पर आए बाल साइड करते एहसन ने परेशानी से उसे देखा था, जो किसी तौर भी मानने को तैयार नहीं थी। नहीं, मुझे उसके साथ किसी किस्म की रस्म भी नहीं करनी भाई। जवाद की हरकतें सोचती वो अपना और उसका रिश्ता मंजर आम पर लाने से खौफज़दा थी। जो शख्स अभी इतना बेबाक था, अगर ये बात सबको पता चल जाती है तो वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा और वह कब तक एक मर्द का मुकाबला कर सकती थी, और मर्द भी वो जो हर दो सेकंड में उसके करीब होता उसे बेबस कर देता था। अबरिश, एक बार प्लीज़ मेरे लिए मान जाओ, मेरी जान, मेरा वादा है तुमसे, मैं हुरिया की रुखसती के बाद तुम्हारी और जवाद की तलाक करवा दूंगा, प्लीज़। पिछले तीन दिन से वो उसे कभी छोटे बच्चों की तरह तो कभी दोस्तों की तरह समझाने में लगा था, मगर वो उसे किसी तरह भी ना मानते देखकर एहसन उसके सामने हाथ जोड़ गया था। भाई आप समझ क्यों नहीं रहे? मुझे उस शख्स के नाम से अभी भी अभी कोई नहीं जानता। अगर ये बात सबको पता चल जाएगी तो मेरे मुंह पर तलाक याफ्ता का लेबल लग जाएगा। एहसन के जुड़े हाथ थामती वो उसके साथ ही ज़मीन पर बैठी थी। उसे समझाने में लगा उसका भाई इस कदर खोया था कि उससे समझने की कोशिश नहीं कर रहा था। प्लीज़ अबरिश, मेरे लिए, मैं हुरिया के बगैर नहीं जी सकता। भाई सुर्ख नम आंखों से उसे देखता हुआ इल्तिजाइया लहजे में कहता उसके सामने एक बार फिर से हाथ जोड़ गया। अपने बड़े भाई को हाथ जोड़ते देख कर वो तड़प कर उसे पुकारती उसके सीने से लगी थी और फूट फूट कर रोती थी। Thank you अबरिश, मैं अपनी बहन के साथ हूँ हमेशा। मुझे यकीन है भाई। उसके बाद सहलाता हुआ नम लहजे में बोला था, जिस पर वह अज़बात में सहला गई थी। अबरिश, बहुत प्यारी लग रही है मेरी गुड़िया। अकेले कमरे में बैठी वो मेहंदी लगे हाथों को देखती भी आवाज़ रोती एहसन की आवाज़ पर हवास में लौटी थी। उसे देखकर अपने आंसू साफ करती हुए लंबा सांस खींच गई।
मैं अपनी प्यारी सी गुड़िया को लेने आया हूँ, सब इंतज़ार कर रहे हैं, तुम ठीक हो ना? अब्रिश के सामने बैठा वो उसके हाथ पकड़ता उसकी सुर्ख नम आंखों में देखता गोया हुआ था। जी भाई। इस बात में सर हिलाती वो रुख मोड़ गई थी। उसका हाथ पकड़ता वो उसे उठने में मदद करता बाहर के सिमत बढ़ा था। अब्रिश, थोड़ा सा मुस्कुराओ अपने भाई को देखकर, मेरी बहन इतनी प्यारी लग रही है इस ड्रेस में, बिल्कुल प्रिंसेस। हॉल में एंटर होते ही हॉल की एंटर लाइट्स ऑन हुई थी, जिसमें खड़ी अब्रिश पर वहां मौजूद सब लोगों की नज़रें ठहरी थीं। सबको अपनी तरफ मुतवज्जह देख एहसन ने हाथ में पकड़े उसके हाथ पर जोर देते मुस्कुराकर उसे देखा था। मेरा भाई दुनिया का हैंडसम दूल्हा है। ब्राउन कलर के डिनर सूट में मलबूस वो बालों को जेल से साइड पर सेट किए हुए था। जब एहसन की तरफ देखती वो हल्का सा मुस्कुराई थी और वहीं सामने स्टेज पर खड़े जवाद ने अपने तेज़ धड़कते दिल पर हाथ रखा था। पिंक पीच कलर की हैवी ड्रेस जो पैरों को छूती हुई फर्श को सलामी पेश करती नजर आई थी, इस पर गोल्डन कलर के खूबसूरत बीड्स से किया गया वर्क आउट इस ड्रेस को चार चांद लगाए हुए था। मेरी बहन को देखकर ड्रेस ली है वैसे आंटी ने। मोहब्बत से कहते एहसन ने उसके सर पर प्यार किया था, मगर वो इस बात से अनजान था ये ड्रेस खरीदते जवाद ने जितना हसीन अब्रिश को सोचा था वो उससे कहीं ज़्यादा हसीन और दिलकश लग रही थी। सीधी मांग के हेयर स्टाइल के साथ उसके बालों को जूड़े की शक्ल में बांधा गया था। बाएं जानिब खूबसूरत झूमर, कानों में बड़े बड़े आवेज़े, उसकी सुराहीदार गर्दन में मौजूद डायमंड का खूबसूरत चोकर उसकी खूबसूरती में इजाफा करने में कामयाब रहा था। लाइट मेकअप के साथ भारी ज्वेलरी का कॉम्बो उसके सोगवार हुस्न पर काफ़ी सूट कर रहा था। वो खूबसूरत तो थी ही, मगर आज किसी हूर से कम नहीं लग रही थी। जवाद की मोहब्बत थी जो उसके ज़ेब तन के ड्रेस से लेकर ज्वेलरी तक में साफ अयां हो रही थी। सुर्ख रंग आंखें बगैर झपकाए वो यकटक उसे देख रहा था। इर्द गिर्द से बेनियाज उसे देखने में इतना महव था कि उसे खुद को पुकारते कैमरा मैन की आवाज़ सुनाई ना दी थी कि तभी स्टेज पर आते हमदान ने उसके कंधे पर हाथ रखते उसे बुलाया था। जवाद, क्या हुआ, सब ठीक है? जी भाई। हमदान को देखता वो खुद को कंपोज करता नहायत आहिस्तगी से बोला था। दिल की हसरत और अरमान सब उसे उसके भाई के साथ आते देखकर चकनाचूर हुए थे। वो मज़ीद खुद में हिम्मत ना पाता लब दबाता सर झुका गया था। तुझे बुला रहे हैं, अब्रिश के साथ एंट्री नहीं देनी क्या? वो तेरे इंतज़ार में खड़ी है। सामने खड़ी अब्रिश को देखता हुआ हैरत से एहसन को देख रहा था जो उसे ही देख रहा था। हाँ जी। हमदान ने तो जैसे उसके मुर्दा जिस्म में रूह फूकी थी। वो खुशी से झूम उठा था। सख्ती से उससे बगलगीर होता वो मुस्कुराता हुआ भागने के अंदाज में स्टेज से नीचे उतरा था। सर प्लीज़ आप इन्हें यहीं छोड़ दें, दूल्हे को बुलाएं, एंट्री रिकॉर्ड करनी है। अब्रिश के साथ खड़े एहसन को देखते कैमरा मैन ने उसे देखते कहा और वहीं अब्रिश ने एहसन के हाथ पर पकड़ मजबूत की थी। नहीं भाई। अब्रिश, हम सब हैं यहाँ, और तुम डर क्यों रही हो? अब्रिश को हाथ ना छोड़ते देखकर एहसन ने हैरानगी से कहा कि तभी सामने बेशर्मी से एकटक देखते जवाद को देखकर वो घबराई थी। वो इतने लोगों के हुजूम में भी उसे बेशर्मी से देख रहा था। बैकग्राउंड में चलते म्यूजिक को एंजॉय करता वो ज़िंदगी से भरपूर मुस्कुराहट लबों पर सजाता अब्रिश को अब्रिश के बराबर में आकर खड़ा होता, उसका सर्द पड़ता हिनाई हाथ अपने जज्बों की हिद्दत से गर्म पड़ते हाथ में दबाता सामने खड़े कैमरामैन को देखता आईब्रो उचकाता मुस्कुराया था, जिस पर उसे थम्स अप का इशारा करते कैमरामैन ने उसे आगे बढ़ने का इशारा किया। कैमरामैन का इशारा करने पर वो अपनी जगह से एक इंच न हिलता अबरिश की साइड पर झुकता उसकी ड्रेस को उठाता उसे चलने में मदद करता सीधा हुआ था। जब जवाद को देखती सायरा बेगम ने वहां मौजूद उसके कज़नों को अबरिश की मदद के लिए भेजा था, जबकि जवाद को इस तरह अबरिश के ख्याल में सबकी मौजूदगी में इसकी मदद करते देखकर मिसेस वासिफ ने उन दोनों की नज़र उतारी थी। सामने खड़ी अपनी मम्मा को मुस्कुराते देखकर वो लंबा सांस खींचकर अंदर उतारती मुकाबिल की हमराही में चलती आगे बढ़ी थी कि तभी हाई हील्स में उसकी ड्रेस उलझी थी। इससे पहले कि वो गिरती, जवाद का बाजू मजबूती से पकड़ते खुद को बचा गई। जवाद? हैरत से उसे देखते जवाद को उसके नाम लेने पर हैरत का जोरदार झटका लग, धचका लगा था। नज़र से गुफ्त नज़र से गुफ्तगू खामोश लब तुम्हारी तरह, गज़ल ने सीखे हैं अंदाज सब तुम्हारी तरह। बुला रहा है ज़माना मगर तरसता हूँ मैं, कोई पुकारे मुझे बेसबब तुम्हारी तरह। हाँ क्या हुआ? खौफ और दहशत से लरज़ती अबरिश की तरफ झुकता हुआ आहिस्तगी से गोया हुआ। मेरे सैंडल्स उलझ गए। उजलत से कहती वो अपने पैरों की सिम्त देखती मिनमिनाई थी और वहीं उन दोनों को रुकते देखकर मिसेस अफ़ान आगे बढ़ी थी। क्या हुआ अबरिश? एक नज़र जवाद को देखती मिसेस अफ़ान अबरिश से गोया हुई। मामी मैं चल नहीं पा रही, ड्रेस में पाँव उलझ गए मेरे। मिसेस अफ़ान के आते ही वो जवाद का बाजू छोड़ती उनका हाथ थाम गई और जवाद को उस वक्त मिसेस अफ़ान जहर लगी थी। कबाब में हड्डी। मैं देखता हूँ। ज़हरीला बड़बड़ाता हुआ एक घुटना ज़मीन पर रखता उसकी ड्रेस में उलझा पाँव निकाल गया। आराम से संभल कर चलना। अपना कोट शर्ट सेट करता वो मिसेस अफ़ान के हाथ में मौजूद अबरिश के हाथ को देखता उन्हें उसका हाथ छोड़ने का इशारा करता हाथ बढ़ा गया, जिस पर वो अबरिश का उसके हाथ पर अबरिश का हाथ उसके हाथ पर रखती उसे समझ समझाती पीछे हुई थी। वाह कितना प्यारा लग रहा है। अच्छा हुआ मैंने पापा की बात नहीं मानी। पार्किंग में लगी गाड़ियों की भीड़ में अपनी गाड़ी की जगह बनवा कर अंदर आते डॉक्टर्स के मजमुए के साथ आती ऐमन ने खुश होते कहा। उन सबको जवाद के फ़ोन करने पर छुट्टी मिली थी। जहां जिब्रान साहब आज सुबह से खुद को मसरूफ़ रखे हुए थे, वहीं जवाद के फ़ोन करने पर वो सरसरी सी बात करते फ़ोन बंद कर गए, जिसकी वजह थी शकील अहमद साहब की कॉल, जिसमें उन्होंने जिब्रान साहब को उनकी फैमिली समेत जवाद और हुरिया को उनकी नई ज़िंदगी की खुशियों की दुआ देने की दरख्वास्त करते दावत दी थी। हुरिया के निकाह की खबर सुनकर जितने वो खुश हुए थे, उतना ही उन्हें हैरत का ज़ोरदार धचका लगा था जब शकील साहब ने उन्हें जवाद और अबरिश के निकाह का बताया, जिसके चलते जिब्रान साहब ऐमन को वहाँ भेजने के हक़ में नहीं थे, मगर ऐमन की ज़िद के आगे वो उसे बगैर कुछ बताए खुद काम का बहाना करके थोड़ी देर तक आने पर टाल गए।
यार डॉक्टर एहसन और डॉक्टर हुरिया कितने छुपे रुस्तम निकले, पता भी नहीं चला वो दोनों मोहब्बत करते हैं एक दूसरे से। हंसते मुस्कुराते बातें करते वो सब जैसे एंट्रेंस पर पहुंचे थे वहां लगी नेम प्लेट देखकर हैरान हुए थे। Welcome to Nikah party doctor Malik Jawad Awan and doctor Syeda Abrish Wasif Shah, doctor Huriya and doctor Ahsan Shah. हैरानगी से नाम पढ़ती डॉक्टर माहम ने दोबारा से नाम पढ़े थे, उसे लगा था उसने कुछ गलत पढ़ लिया हो कि तभी नेम प्लेट पर लिखे नाम देख मुनीब और ऐमन के कदम लड़खड़ाए थे। ये कैसे हो सकता है? हैरत से कहती ऐमन अपने हैवी शरारे को संभालती भागती हुई अंदर की सिमत बढ़ी थी और वहीं अली, माहम, निदा, यासिर और बाकी सब उसके पीछे लपके थे, जबकि मुनीब तो हैरत का बुत बना वहीं जमा था। अब्रिश, इसलिए जवाद ने वो सब जब से मुट्ठियां बंद करते मुनीब ने लब भींचे थे और अंदर के सिमत बढ़ा था। जवाद नहीं, डॉक्टर अब्रिश हैं, ये कितनी प्यारी लग रही हैं। हाँ दोनों साथ में बहुत अच्छे लग रहे हैं, मेड फॉर ईच अदर। बेयकीनी से स्टेज पर बैठे जवाद के बराबर में दुल्हन बनी अब्रिश को देखती ऐमन की आंखें धुंधलाई थीं। झिलमिलाती निगाहों से स्टेज पर मुस्कुराते जवाद को देखती वो नफ़ी में सर हिलाती साइड पर गई थी। वहीं अब्रिश को देखती डॉक्टर आयशा ने हैरत से कहा। साथ ही खड़ी डॉक्टर रिदा ने दिल से उन दोनों की तारीफ़ की थी। हमेशा सादगी में रहने वाली अब्रिश को ऐसे सजे संवरे देख कर हर एक की नज़रें उस पर ठहर सी गई थीं। वो तो सादगी में इतनी खूबसूरत लगती थी कि जाके मेकअप में तो वो बेइंतहा हसीन लग रही थी। आ जाओ यार। उन्हें देखते जवाद ने स्टेज पर आने का इशारा किया। माशाअल्लाह बहुत अच्छे लग रहे हैं दोनों। छुपा रुस्तम तो ये निकला है, असल मायनों में पता भी नहीं चला और सीधा निकाह। दोनों हाथ पैंट की पॉकेट में डालते अली ने उन दोनों को देखकर साथ खड़े मुनीब को देखते हुए कहा था। बहुत समझदार है जवाद, डॉक्टर बीवी चुनी है और एक ही वार्ड में रहेगा सारा दिन। एक हमें थके हारे घर जाते हैं तो बीवी समझती नहीं है, कम अज़ कम ये तो सुख में रहेगा घर पर भी और हॉस्पिटल में भी। मुनीब के कंधे पर हाथ रखे अली ने शरारत से कहा, जो उसे शायद सुन ही नहीं रहा था। बस अल्लाह इन्हें बहुत सारी खुशियाँ दिखाए और हमेशा खुश रहें, आमीन। हा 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 खुश। मुनीब को खामोश खड़े देखकर वो खुद ही दुआ देता आमीन बोल गया कि तभी अचानक से मुनीब हंसा था। उसे हैरत से देखते अली ने घूर कर देखा। तू पागल है अली, ये खुश रहेगा। हैरत से तकते अली को देखता वो पास से गुजरते वेटर से जूस का गिलास लेता लबों से लगा गया। अली की दुआओं और सामने मुस्कुराते जवाद के बराबर में बैठी अब्रिश को देखकर जो कांटे उसके हलक में चुभे थे उन्हें उतारने की अपनी सी कोशिश की थी। क्या मतलब? मुनीब को बेवजह हंसते देखकर अली परेशान हुआ था। यार ये लड़कियां अमीर बाप के सेटल लड़के से ही क्यों शादी करती हैं? देख हमारी तरफ देखती तक नहीं थी, इतनी शरीफ बनती थी और जुम्मा जुम्मा आठ दिन हुए नहीं जवाद को आए और निकाह पढ़ लिया। अली के गले में हाथ डालते मुनीब ने हिकारत भरी नज़रों से सामने मुस्कुराती हुई अब्रिश को देखते कहा, तू तो ऐसे दिल पर ले रहा है जैसे तुझे पसंद थी वो। मुनीब की बातों से वो यही समझा था, तभी हैरत से गोया हुआ, पसंद और ऐसी लड़की को, और लड़कियां मर गई दुनिया में। अली के समझ जाने पर वो गर्दन झटकता नफरत आमेज़ लहजे में कहता मुस्कुराया था।
छोड़ इन सब बातों को, दुआ देते हैं, दोस्त है हमारा। मुनीब की सुर्ख आंखों में दर्द महसूस करते अली ने कहते उसके सीने पर हाथ मारा था। ये कितना खुश रहेगा डॉक्टर अबरिश ने कैसे ऐसे शख्स से शादी कर ली जिसकी ज़िंदगी का भी नहीं पता, पैसा पैसा बोलता है। फ़ोटो सेशन लेते जवाद के हिसाब में खड़ी अबरिश को देखता वो तनफ़्फ़ुर से बोला था। मुनीब कैसी बात कर रहा है, बकवास बंद कर, अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो। अब की बार अली को उसकी बातों पर गुस्सा आया था। जवाद के लिए इस तरह की बात वो बर्दाश्त नहीं कर सका था। तू भी डॉक्टर है, मैं भी, साफ साफ बात करते हैं। जितना जवाद ढील दे रहा है इसमें इसकी जान को ख़तरा है, ये बात वो ख़ुद भी जानता है। तो मैं क्यों शर्म करूँ कहने में कि उसकी ज़िंदगी के चार दिन हैं। अली को गुस्सा करते देखकर वो मुंह के ज़ाविये बिगाड़ता तनफ़्फ़ुर से कहता गर्दन झटक गया। शर्म कर, हमारे दोस्त की ज़िंदगी का इतना बड़ा दिन है और तू दुआ नहीं देने के बजाय बकवास कर रहा है। मुनीब दफ़ा हो जा, दोस्त तेरे जैसे नहीं होते। इस बात से अली भी वाकिफ़ था, मगर इस वक्त में उसे ये बातें नागवार गुजरी थी। तभी वो मुनीब को सुनाता उसे खुद से दूर कर गया। क्या बकवास, सच है, ज़िंदगी कम है इसकी। अली की बात पर शान उचकाकर कहता मुनीब तनफ़्फ़ुर से बोला था। आइंदा मुझे अपनी शक्ल भी नहीं दिखाना मुनीब। उसे अभी भी वही बात करते देखकर कोट सेट करता अली वहाँ से चला गया। सच कड़वा होता है पर होता तो सच ही है। अली को जाते देखकर वो नफ़ी में सर हिलाया हिला गया था। इस बात से अनजान जवाद को तो पहले ही खो चुका था, आज उसने अपने दोस्त अली को भी खो दिया था। बैकग्राउंड में चलते म्यूज़िक पर वो दोनों फ़ोटो सेशन के लिए खड़े थे, जहां कैमरा मैन के एक कहने पर जवाद अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा था, वहीं अबरिश बुत बनी गैर मरई नुक्ते पर निगाहें जमाए हुई थी। दो तीन बार कहने पर जाकर वो कोई एक पोज़ देती थी, जबकि साथ ही एहसान और हुरिया अपना हर पोज़ देते फ़ोटो सेशन ख़त्म करवा चुके थे, मगर उनकी मुश्किल से कोई तीन चार ही पिक्स बनी थी। अबरिश की लरज़ती पलकों पर ठहरी शबनम के कतरे देखते जवाद ने उसका रुख अपनी सिमत मोड़ते उसके पुश्त को अपने सीने से लगाया था। देखो अपने भाई को, अगर तुम्हें रोता देखेगा तो वो भी खुश नहीं होगा अबरिश। ज़ब्त से काम लेता वो उसके कान के करीब झुकता सरगोशी नुमा बोला था। हुरिया के साथ बैठा एहसान आज उसकी किसी बात पर मुस्कुरा रहा था, जब उसे देखती वो लब दबाती सर झुका गई। चंद एक तस्वीर बनवा लो, वैसे भी एक गेस्ट इंतज़ार में है, फिर बैठी रहना साइड पर। अबरिश के दोनों हाथों को अपने मजबूत हिसार में बांधता वो उसके तेज़ धड़कते दिल को सुनता नहायत आहिस्तगी से बोला था। वो इस कदर उसके करीब था कि उसके हिलते लब उसकी कान की लौ को छूते उसे घबराने पर मजबूर कर रहे थे। जवाद के हाथ पर कपकपाते हाथों से जोर देती वो रुख मोड़ती उसके रूबरू आई थी। दूर रहकर करवाएं। लरज़ती पलकें उठाती सुर्ख आंखें उसकी सुर्ख आंखों में गाड़ती गुर्राई थी, जिस पर वो मुबहम सा मुस्कुराया था। उसे मानते देखकर वो कैमरामैन को इशारा करता अपने और उसके दरमियान इंच भर का फासला कायम करता उसे तसल्ली दे गया।
कैमरामैन के बताने पर अमल करता वो अबरिश की पेशानी से पेशानी टिकाता उसके हाथों की उंगलियों में उंगलियां फंसाता पुरसुकून सा आंखें बंद किए उसकी महकती सांसों के ज़ीरो बम को महसूस कर करने लगा था। Thank you. अबरिश के वजूद में लर्जिश तारी देख कर वो उससे दूर होता उसे बैठने का कहता कैमरामैन को मज़ीद तस्वीर बनाने से रोक गया। बहुत बहुत मुबारक हो डॉक्टर जवाद, डॉक्टर अबरिश। हाथ में मौजूद बुके को देखते आयशा ने अपना लाया बुके उन दोनों की सिमत बढ़ाया था। Thank you. Bouquet थामते अबरिश को देखता वो मुस्कुराया था। मुबारक हो डॉक्टर एहसान, डॉक्टर हुरिया। अब बारी माहम की थी जिसने अपना बुके उन दोनों को दिया। सबसे मुबारकबाद वसूल करते दोनों जोड़े बेहद थक कर चूर हुए थे कि तभी स्टेज पर बैठी अबरिश के साथ पिक बनवाती मिसेस अफ़ान उसके साथ आ बैठी थी। अबरिश, वो सामने देख रही हो? जी। बेचारी तुम्हारी जेठानी कैसे बैठी है, तुम्हारे शौहर की वजह से दूर बैठी है बेचारी। एक साइड पर सबसे अलग थलग बैठी अनम की सिमत इशारा करते मिसेस अफ़ान ने अफसोस करते कहा और वहीं उनके शौहर के कहने पर अबरिश ने सुर्ख नम आंखों से उन्हें देखा। ये मेरा शौहर नहीं है मामी। वो बराबर में बैठे जवाद से फासले पर होती खफगी से बोली। हाँ ये लड़का। अबरिश के हाथ पर हाथ रखती वो पलकें झप उन्होंने पलकें झपकाई थी। आ जाओ अनम। तस्वीर बनते देखकर हम्माद अपनी बीवी को स्टेज पर लाया था, वरना तो घर पर उसने उसे सख्ती से उन सबसे दूर रहने की तंबीह की थी। बहुत बहुत मुबारक हो। हम्माद का लाया गिफ्ट अबरिश की सिमत बढ़ाती अनम ने ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लबों पर सजाए कहा। Thank you भाभी। मुस्कुराकर उसे देखते अबरिश ने उसका शुक्रिया अदा किया। पूरे फंक्शन में अनम पहली वो खुशकिस्मत थी जिसे अबरिश देखकर मुस्कुराई थी, जिस पर जवाद हैरान हुआ था। एहसान और हुरिया से मिलती अनम ने अपनी नंद को ढेरों सारी दुआएं देते उन दोनों को मुबारकबाद पेश की थी, जिस पर जवाद ने मुंह के ज़ाविये बिगाड़ते रुख मोड़ा था। आपी कहीं से भी तो नहीं लग रही लड़की नाखुश। अनम की बहन निमरा ने खाने खाते हुए बगौर खामोश बैठी अबरिश को देखते कहा। खुश कहाँ से दिख रही है? अहद को खाना खिलाती वो तनफ़्फ़ुर से बोली थी। मैं जाकर उस लड़की को बताऊं, जवाद ने उसके साथ खेल खेला है, मज़ा आएगा। निमरा की शैतानी दिमाग में खराफत मचल उठी थी। चुप करके बैठ जाओ, नहीं तो हम्माद ने सबके बीच में हमारी बेइज्जती कर देनी है, फिर जवाद को मज़ा आएगा। गुस्से से उसे आंखें दिखाती अनम ने वापस बैठने का इशारा किया, जिस पर सामने दोस्तों के साथ बातें करते हम्माद को देखती वो खामोशी से सर झुकाकर बैठ गई थी। जी तो जनाब, अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको ये एपिसोड? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। जब मिलते हैं अगली एपिसोड के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।